फ्रेंड्स, अब निकालते हैं moment of inertia of a uniform disc. यानी ये हमने एक डिस्क लिया, प्लेट लिया या व्हील लिया जिसका मास कितना है कैपिटल एम और जिसका रेडियस कितना है कैपिटल आर। तो अब इस डिस्क को एक एक्सिस ऑफ रोटेशन लेंगे, यानी जो एक्सिस ऑफ रोटेशन, ये जो है एक्सिस ऑफ रोटेशन है, तो ये एक्सिस ऑफ जो रोटेशन है वो कैसा है, it is passing through the centre of the disc. यानी ये डिस्क का क्या है, ये सेंटर। तो एक्सिस ऑफ रोटेशन कहाँ से जा रहा है, it is passing through the centre of the disc. And ये जो डिस्क है, तो डिस्क का जो हॉरिजॉन्टल प्लेन है उसको कैसा है, ये perpendicular है। यानी this axis of rotation is passing through the centre and, and perpendicular, and perpendicular to this plane of the disc. तो इस एक्सिस ऑफ रोटेशन के अबाउट अगर इस डिस्क को घुमाएँ, इस डिस्क को अगर हमने रोटेट किए तो ये डिस्क घूमने के लिए फॉर रोटेशनल मोशन कितना अपोज करेगा, that is called as moment of inertia I. तो ये डिस्क का about this axis of rotation moment of inertia I कितना होगा, ये हमें निकालना है। That is moment of inertia of a uniform disc. इस डिस्क का जो मास पर यूनिट एरिया होगा वो क्या होगा, तो यहाँ पे लिखते हैं let sigma is the, sigma क्या है, तो it is mass per unit area of disc. यानी सिग्मा इक्वल टू यहाँ पे आ गया mass of disc upon area of disc. तो ये सरफेस एरिया है ना, तो mass of the disc M और सरफेस एरिया होगा सर्कुलर है यानी पाई आर स्क्वायर। तो सिग्मा इक्वल टू मिला आपको M upon pi R square. Assume करना है अभी कि this disc is made up of large number of concentric rings. यानी ये जो डिस्क है पूरा का पूरा डिस्क कैसे बना है, तो यहाँ पे एक रिंग होगा, छोटा रिंग जिसका रेडियस बहुत ही कम है। फिर उसके बाद में दूसरा एक रिंग आया जिसका रेडियस पहले के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा है। फिर तीसरा रिंग, चौथा रिंग, पांचवा रिंग, छठा रिंग, ऐसे करते करते एक के बीच में एक ऐसे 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 बढ़ती हुई रेडियस के साथ रिंग को फिक्स किए गए, एक एक रिंग फिक्स किए, तब जाके आप पूरे रिंग को मिला के अभी आपको क्या नज़र आ रही है, एक प्लेट नज़र आ रही है, मतलब एक डिस्क नज़र आ रही है। So this disc is made up of large number of concentric rings. ठीक है, तो जितने वो रिंग से बना हुआ है तो उसमें से हम क्या करते हैं, we will consider now one of the ring. जितने भी रिंग से ये बना हुआ है डिस्क, उसमें से सिर्फ एक रिंग को सिलेक्ट करते हैं, एक रिंग। ठीक है, यानी हमने एक रिंग पकड़ा, वन ऑफ the ring, जिसका मास डी एम है, जिसका रेडियस कितना है एक्स, ज्वाइन कर देता हूँ, रेडियस एक्स है, और दिस ये जो विड्थ है या थिकनेस है, जैसे ये डिस्क का भी एक थिकनेस था तो ये रिंग का भी वही थिकनेस है, तो दैट थिकनेस यहाँ से लेके तो यहाँ तक के ये हो गया थिकनेस, तो thickness of the disc is d x. तो क्या किया हमने, एक रिंग कंसिडर किया, हमने ये पकड़ा कि ये पूरा जो डिस्क है ये बहुत सारे रिंग से बना हुआ है, कॉन्सेंट्रिक रिंग्स है जिनका रेडियस यहाँ से कम से बढ़ते हुए जाता है। तो उसमें से हमने सिर्फ एक रिंग पकड़ा जिसका मास डी एम है, जिसका रेडियस एक्स है और थिकनेस क्या है डी एक्स। तो let this disc is made up of large number of concentric rings of increasing radius. तो उन सभी रिंग्स का रेडियस कहाँ से कहाँ तक के बढ़ेगा, ये जो पहली रिंग है ये एकदम छोटी होगी तो इसका एक्स क्या होगा, बहुत ही कम होगा, और जैसे जैसे जाएंगे आगे ऐसे ऐसे रिंग बढ़ते जाएंगे तो जो आखिरी वाली रिंग होगी उसका रेडियस एक्स का वैल्यू क्या बनेगा, equal to R, such that increasing radius from कैसे रहेगा, from x equal to zero to x equal to R, बराबर। अब इसमें से जितनी भी ये रिंग से बनी हुई है तो उसमें से एक रिंग पकड़ेंगे, consider one of the ring of radius कितना है उसका x and thickness dx। एक रिंग लिया जिसका मास dm है, लिखा नहीं है यहाँ पे बट यहाँ पे है, है ना। तो रिंग ऑफ मास m यहाँ पे लिख देता हूँ, of mass m comma of radius x and thickness dx। तो फिर उस रिंग का भी मास पर यूनिट एरिया आएगा, so therefore mass per unit area of that ring equal to कितना आएगा, sigma equal to mass of ring upon यहाँ पे आएगा एरिया ऑफ रिंग। तो ये, ये ऐसा रिंग है, ऐसा है यहाँ पे रिंग, बराबर। तो ये उसका थिकनेस हो गया और ये सेंटर हो गया उसका रिंग का, और ये उसका हो गया रेडियस एक्स, और ये जो थिकनेस है ये है डी एक्स। अब एक रिंग है जिसका ये थिकनेस है, थिकनेस कितना है डी एक्स, और सेंटर से जो रेडियस है उसका वो रेडियस है एक्स। अगर हमने इस रिंग को ऐसे कैंची से काट दिए, काट दिए और इसको ऐसे ओपन किए, ऐसे अगर ओपन करेंगे तो आपको एक स्ट्रेट लाइन मिल जाएगा ऐसे, यानी ऐसा एक स्ट्रेट प्लेट मिल जाएगी ऐसी, जिसकी थिकनेस क्या रहेगी, वही रहेगी थिकनेस ऐसी, और जिसका थिकनेस वही रहेगी मतलब डी एक्स ही रहेगा, ये, ये डी एक्स ही रहेगा इतना, बराबर। But what about the length, length कितना हो जाएगा, तो ये रेडियस एक्स है और ऐसा एक रिंग था ये एक्स रेडियस का, तो ये लेंथ यानी क्या होगा उसका सरकमफरेंस, तो सरकमफरेंस, तो सरकमफरेंस इक्वल टू कितना होता है, तो that is equal to two pi R, but यहाँ पे रेडियस कितना है एक्स। तो देयरफॉर एक जो रिंग है उसको काटा और ऐसे दिखाया उसको, तो ये सरकमफरेंस बना, ये थिकनेस, यानी क्या बना, एक रेक्टेंगल बना ये। तो रेक्टेंगल का एरिया यानी क्या होता है, रेक्टेंगल का एरिया यानी लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो इसका जो एरिया आएगा लेंथ इंटू ब्रेड्थ यानी two pi x into D x. So therefore यहाँ पे मिलेगा आपको इक्वेशन के sigma equal to, sigma equal to मिलेगा यहाँ पे mass of the ring. Mass of the ring कितना लिया था हमने, तो मास लिया है यहाँ पे हमने, देखिए इधर में लिखा था, तो इट इज़ डी एम, तो यहाँ पे आएगा D M upon area of the ring. तो इस एरिया, इस, अ, रिंग का एरिया कितना होगा, this is length into breadth यानी two pi x into D x, तो this is two pi x into D x. तो यहाँ से डी एम का वैल्यू लेंगे, D M equal to sigma into two pi x D x. So therefore लिख देता मैं यहाँ पे, तो ये डी एम इक्वल टू मिला, डी एम इक्वल टू मिला sigma into two pi x into D x से, this is equation number 1, यानी सिग्मा का वैल्यू मिल गया, सॉरी डी एम का वैल्यू मिल गया। तो ये जो रिंग है, एक रिंग कंसिडर किया तो इसका जो मास लिया D M, small element of mass D M, तो उसका वैल्यू मिला sigma into two pi x D x. अब हम क्या पकड़ेंगे कि ये जो रिंग है, है ना, ये रिंग है जिसका मास कितना है, इतना है, डी एम है, और जिसका डिस्टेंस कितना है एक्सिस ऑफ रोटेशन से एक्स है, तो इसको घुमाने के लिए ये रिंग कितना अपोज करेगा, सिंगल रिंग कितना अपोज करेगा, that is called as moment of inertia of that ring. तो आप क्या करते, इस सिंगल रिंग का, इस सिंगल रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते। सो देयरफॉर यहाँ पे लिखता हूँ मैं, therefore moment of inertia, of ring of mass dm is, क्या आएगा MOMENT OF INERTIA, उसका डी आई पकड़ते, डी आई इक्वल टू क्या है formula, mass into distance square, so mass into perpendicular जो डिस्टेंस है उसका फार्मूला ही है MOMENT OF INERTIA का, है ना। तो this is D I equal to mass कितना है डी एम उसका, और डिस्टेंस कितना है रिंग का, it is x from the axis of rotation. So here is the D I equal to D M का वैल्यू निकाल चुके हैं, it is sigma into, this is sigma into two pi x into d x into x square, बराबर। तो एक्स, एक्स क्यूब हो जाएगा ये, तो D I equal to sigma into two pi x into x square is x cube, और क्या बचा यहाँ पे, सिर्फ ये डी एक्स बचा, तो इधर में d x, this is equation number 2। यानी this is the moment of inertia of this ring, एक सिंगल रिंग का ये MOMENT OF INERTIA हो गया। अब ये जो पूरी जो प्लेट बनी थी, ये पूरी प्लेट बनी थी किससे बनी है, ये ऐसी छोटी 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 रिंग से बनी हुई है, बराबर। तो अभी हमने इसमें से सिर्फ एक रिंग का MOMENT OF INERTIA निकाला, यानी एक रिंग घूमने के लिए कितना अपोज करेंगी वो निकाला। अगर हम सारी रिंग्स का MOMENT OF INERTIA निकालते और उनको अगर ऐड कर देते हैं तो अपने को क्या मिलेगा, अपने को पूरे डिस्क का MOMENT OF INERTIA मिलेगा, बराबर। तो वैसा ही करते, तो अभी क्या करते, ये पहले सिंगल, अ, रिंग का MOMENT OF INERTIA मिला, तो अभी क्या करते, पूरे रिंग्स का MOMENT OF INERTIA निकालते। तो पूरे रिंग्स मतलब ही कंप्लीट डिस्क का MOMENT OF INERTIA क्या होगा, तो पूरे डिस्क का जो MOMENT OF INERTIA है, तो MOMENT OF INERTIA of whole disc, MOMENT OF INERTIA of whole disc about an axis of rotation कहाँ से जा रहा है, passing through center and perpendicular to plane of disc is कितना आएगा, I equal to, पूरे डिस्क का MOMENT OF INERTIA क्या होगा, I equal to, ऐसे जो छोटे-छोटे MOMENT OF INERTIA है उनको ऐड करेंगे, बट अब यहाँ पे समेशन नहीं आएगा, अब यहाँ पे आएगा इंटीग्रेशन, क्योंकि ये कंटिन्यूअस बॉडी है, है ना, ये डिस्क्रीट बॉडी नहीं, फाइंट, फाइनाइट पार्टिकल्स नहीं है इसमें, ये कंटिन्यूअस बॉडी है, लार्ज नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, सो इसीलिए वो समेशन नहीं आएगा, इंस्टेड ऑफ समेशन यहाँ पे आएगा, अगर ऐसी कंटिन्यूअस बॉडी रहती है तो integration. So therefore I equal to integration of this all D I यानी जितने भी छोटे छोटे MOMENT OF INERTIA है सबका हम इंटीग्रेट करेंगे, बट उसकी एक बाउंड्री रहेंगी। कहाँ से बाउंड्री, यानी एक्स का वैल्यू यहाँ से रिंग्स कहाँ कितने रेडियस की है, एक सबसे स्मॉल रेडियस, सबसे छोटी रिंग जिसका रेडियस एक्स का एक्स जिसका रेडियस रहेगा x equal to nearly zero, और सबसे आखिरी वाली जो रिंग रहेंगी तो उसका जो रेडियस रहेगा वो एक्स का वैल्यू करीब करीब आर। तो देयरफॉर बाउंड्री कंडीशन आया lower limit x equal to zero, upper limit आया एक्स इक्वल टू आर। तो अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते, so therefore I equal to integration from x equal to zero to R, what is D I, D I लिख दीजिए आप यहाँ पे, sigma into this is two pi x cube d x, sigma को आप बाहर ले लीजिए, so therefore I equal to sigma, फिर टू पाई कांस्टेंट है उसे भी बाहर, तो x equal to zero to x equal to, तो एक्स इक्वल टू जीरो, तो यहाँ पे मिलेगा आपको एक्स इक्वल टू आर। तो क्या मिला आपने, सिग्मा टू पाई बाहर हो गया, तो यहाँ पे आ गया एक्स क्यूब डी एक्स, ठीक है। तो अब हम क्या करते हैं, इसको मैं यहाँ पे जगह है तो लिख देता हूँ यहाँ पे इतनी जगह से, यहाँ से, यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो I equal to, therefore I equal to sigma into two pi, sigma into two pi integration from x equal to zero to x equal to R, integration of x cube d x क्या होता है, it is x power four by four, पढ़ चुके हम इंटीग्रेशन में, है ना, x power n plus one upon n plus one. So therefore यहाँ पे मिलेगा lower limit x equal to zero, upper limit x equal to R. अब ये फोर है इधर ले लेते, so therefore I equal to sigma, sigma का वैल्यू है अपने पास ये m by pi r square, तो यहाँ पे लिखा m by pi r square लिखा इंटू टू पाई, और ये फोर इधर आ गया बाय फोर इंटू, अब यहाँ पे क्या बचा एक्स का पावर फोर, उसमें लोअर लिमिट है x equal to zero, upper limit है एक्स इक्वल टू आर। तो यहाँ पे एक्स के जगह पे पहले अपर लिमिट पुट करेंगे, तो एक्स के जगह पे क्या आएगा, कैपिटल आर आएगा, तो एक कैपिटल आर का पावर फोर हो जाएगा, बराबर, माइनस लोअर लिमिट पुट करना है, यानी एक्स के जगह पे क्या पुट करना है, जीरो, तो एक्स के जगह पे अगर जीरो पुट करें तो जीरो का पावर क्या हो जाएगा, फोर, मतलब सिर्फ यहाँ पे अपर लिमिट बचेगा। सो देयरफॉर क्या क्या कैंसिल हो रहा है यहाँ पे देखो, तो ये पाई, ये पाई कैंसिल हुआ, बराबर, टू टू कैंसिल हुआ, टू बचेगा, बराबर, एम बाय टू बचेगा यहाँ पे, है ना, एम बाय टू और ये आर स्क्वायर, तो बचा कितना यहाँ पे m by two r square into यहाँ पे बचा अपर लिमिट एक्स के जगह पे आर, तो ये हो जाएगा आर का पावर फोर, आर का पावर फोर, ये r square r square cancel हुआ तो क्या बचेगा, आर स्क्वायर बचेगा सिर्फ यहाँ पे, तो this is half m R square. यानी इसको अगर लिखना है तो instead of half M R square हम ऐसा कर देते ना, इसे ऐसा लिख देते इसे, तो देखिए क्या आएगा, it is M R square, R square R square cancel, तो न्यूमरेटर में आर स्क्वायर बचा, तो it is M R square और डिनोमिनेटर में सिर्फ 2 बचा। So therefore I equal to M R square by two. So this is the moment of inertia of disc. अब इसको हम यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया था तो लिख देते यहाँ पे, तो डिस्क का जो इनर्शिया है वो क्या मिला अपने को, it is I equal to M R square by two. So this is the formula for moment of inertia. यानी ये पूरे डिस्क को अगर आप घुमाओगे तो एक डिस्क घूमने के लिए कितना अपोज करेंगी, तो this is the formula for moment of inertia of a disc about an axis of rotation passing through the center of the disc and perpendicular to the plane of the disc. ठीक है।